Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज हम बनाने वाले हैं ये शानदार mooli ke parathe. Recipe start करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। mooli ke parathe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक बड़ी साइज़ की mooli. सबसे पहले हम mooli को अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद इसके आगे पीछे के पॉइंट्स को इस तरह से नाइफ की हेल्प से कट कर लेंगे। उसके बाद हम mooli को पील करेंगे। मेरे पास ये पीलर है, इसकी हेल्प से मैं इसे पील कर रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नाइफ की हेल्प से भी ये सब कुछ कर सकते हैं। एक mooli दो लोगों के पराठे बनाने के लिए इनफ है, क्योंकि ये बड़ी साइज़ की mooli है। मैंने mooli को पील कर लिया है। अब हम इस ग्रेटर की हेल्प से इसे ग्रेट कर लेंगे, या जिसे हम कद्दूकस भी बोलते हैं। हमें mooli को कद्दूकस करना है, मिक्सर में नहीं पीसना है। ये देखिए, मैंने mooli को ग्रेट कर लिया है और इसके अंदर का जितना भी एक्सेस वाटर है वो भी मैंने अच्छे से निचोड़ कर बाहर निकाल लिया है, हटा दिया है। यहाँ पर मैंने ली है आधी चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, दो से तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको कि मैंने दरदरा कूट लिया है। कुछ फ्रेश हरे धनिया की पत्तियाँ जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है। मैंने यहाँ पर एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसके अंदर सबसे पहले डालेंगे हम Oil. हम Oil को बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये अजवाइन और ये जीरा भी साथ में डाल देंगे। उसके बाद हमें इसमें डालना है ये दरदरी कुटी हुई हरी मिर्च और अदरक। अगर आप अदरक नहीं खाना चाहते हैं पराठे में तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। हमें इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक इसका कच्चापन निकलने तक पकाना है। हमें गैस का फ्लेम हमेशा मीडियम ही रखना है। उसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ये ग्रेट की हुई mooli. Mooli का सारा एक्सेस वाटर मैंने निकाल लिया है। मैंने इसका जितना भी एक्सेस वाटर है वो हाथ से दबाते हुए निकाला है, हाथ से निचोड़ कर। आप चाहें तो इसे एक सूती कपड़े में डालकर और इसका सारा एक्सेस वाटर निकाल सकते हैं। हमें mooli को बिल्कुल ड्राई करना है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे सूखे मसाले। सबसे पहले मैंने यहाँ पर डाला है ये एक चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक तिहाई चम्मच Garam masala powder. अब हम इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। मिर्च कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। हम इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, मैंने इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसको लगभग चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। देखिए, इसको पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता है। मुश्किल से पाँच से दस मिनट में हमारा ये मसाला बनकर रेडी हो जाता है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून फुल भर के बेसन। बेसन से mooli ke parathe का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। mooli और मेथी के पराठों के साथ बेसन का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। हमने यहाँ पर एक mooli ली है, इसलिए मैंने इसके अंदर एक चम्मच बेसन डाला है। अगर आप दो mooli लेते हैं तो दो चम्मच बेसन भर के डालें। हमें इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। बेसन डालने के बाद हमारा मसाला बहुत ही जल्दी नीचे चिपकने लगता है। मुश्किल से दो मिनट के लिए हमें इसे ढक्कन लगाकर पकाना है। बेसन डालने के बाद ये देखिए, दो मिनट बाद आप देखेंगे कि ये नीचे बहुत ही जल्दी चिपकने लगा है। अब हमें चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से इसे खुला पकाना है। अब हमें इसका ढक्कन नहीं लगाना है और हमें इसको बीच-बीच में चलाते रहना है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी बार-बार नीचे चिपकने लगेगा। ये देखिए, ये वापस नीचे चिपकने लगा है। ये लगभग बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारी स्टफिंग जो है बिल्कुल रेडी है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने स्टफिंग को एक प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग दिखने में कितनी सुंदर लग रही है। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटी सी लोई ली है आटे की। हमें छोटी सी लोई बनानी है आटे की। आप चाहे तो बड़ी साइज़ का भी बना सकते हैं लोई, जितना बड़ा जितना मोटा या पतला आप खाना चाहें, पर आप छोटी साइज़ ले तो बेटर होगा, क्योंकि इसके अंदर हम जब मसाला भरते हैं तो ये और भी मोटा हो जाता है, इसकी साइज़ लगभग डबल हो जाती है।
ये देखिए, मैंने लोई को अपने फिंगर्स की हेल्प से इस तरह से राउंड राउंड कर लिया है और फिंगर्स की हेल्प से ही मैं इस तरह से इस लोई को प्रेस कर रही हूँ ताकि हमें पराठा बेलने में आसानी हो। सबसे पहले हमें एक गोल गोल रोटी बेलनी है, जिस तरह से हम रोज़ बेलते हैं नॉर्मल रोटी। हमें बहुत ज़्यादा बड़ी रोटी नहीं बेलना है, एक छोटी सी रोटी बेलना है जिसके अंदर हम मसाला भर सकें। हमें थोड़ा सा मसाला लेना है।
और उसको इस तरह से सेंटर में रख देना है। हमें चारों तरफ फैलाते हुए नहीं रखना है, सिर्फ सेंटर में ही रखना है। और इस तरह से रोटी के मुंह को बंद करना है। आप अपनी फिंगर्स की हेल्प से रोटी का मुंह जो इस तरह से प्रेस करते हुए जाएं ताकि मसाला जो है वो बाहर नहीं निकले। हमें बहुत ही अच्छे से पूरे मुंह को बंद करना है, अदरवाइज़ हमारा मसाला जो है वो बाहर निकल जाएगा। मसाला भरने के बाद आप वापस अपनी फिंगर्स की हेल्प से इस तरह से प्रेस कर ले, अच्छे से सेट कर ले मसाले को हमारे पराठे के अंदर, जैसे कि मैं कर रही हूँ। यही मेन स्टेप होती है हमारे पराठे की, जिससे कि हमारा मसाला जो है वो बाहर नहीं निकलता है। अगर आप इन सब में जल्दबाजी करेंगे तो हमारी स्टफिंग जो है वो बाहर निकल जाएगी। अब हमें हल्के हाथ से बिल्कुल पराठे को बेलना है, थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर। हमें ज़्यादा प्रेस करते हुए नहीं बेलना है, अदरवाइज़ हमारा मसाला बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, मैंने इसको बहुत ही अच्छे से बेल लिया है। हमारा पराठा बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। हमारा पैन भी बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। जब तक हमारा पराठा बन रहा था तब तक मैंने यहाँ पर पैन गर्म होने के लिए रख दिया था। मैंने यहाँ पर पराठे को डाल दिया है। आप पराठे को फ्राई करने के लिए Oil या घी किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। हमारा पराठा एक साइड से हल्का सा सिक चुका है, मैंने इसको पलट दिया है। अब इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं ये Oil. हमें Oil को बहुत अच्छी तरह चारों तरफ लगाना है। उसके बाद इसको पलट कर दूसरी साइड भी हमें अच्छे से Oil लगाना है। मैं आपको दूसरे तरीके से भी पराठा बनाना बताऊंगी कि आप और किस तरह से स्टफिंग वाले पराठे बना सकते हैं। ये मैंने आपको सर्कल वाला पराठा बनाना बताया है। ये देखिए, मैंने इसको वापस टर्न कर दिया है। हमें इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए इसको सेकना है ताकि अंदर से भी बहुत अच्छे से सिक जाए। हमें इसे टाइम टाइम पर अलट पलट करते हुए रहना है, वरना ये जल जाएगा। ये देखिए, हमारा ज़बरदस्त कुरकुरा क्रिस्पी mooli ka paratha बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब दूसरी तरीका mooli ka paratha बनाने के लिए मैंने सेम वही प्रोसेस दोहराई है। हमें सेम वापस वही उसी साइज़ की लोई बनानी है और इस तरह से फिंगर्स की हेल्प से इस तरह लोई को राउंड राउंड करना है प्रेस करते हुए।
अब हमें वापस एक छोटी सी गोल रोटी बनानी है पहले की तरह।
ये देखिए, मैंने एक छोटी सी गोल रोटी बना ली है। अब इसके ऊपर हम स्टफिंग लगाएंगे। हमने पिछली बार जो पराठा बनाया था उसके अंदर हमने स्टफिंग को इस तरह से फैलाया नहीं था, उसके अंदर हमने स्टफिंग को सेंटर में रखा था। लेकिन जो ये दूसरी टाइप का मैं पराठा बता रही हूँ, इसके अंदर आपको स्टफिंग को बहुत ही अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए लगाना है, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। उसके बाद सारी स्टफिंग को अच्छे से चारों तरफ फैलाने के बाद हमें दोनों पॉइंट्स को, दोनों मुंह को इस तरह से बंद कर देना है अच्छी तरह से। उसके बाद थोड़ी सी स्टफिंग और हमें इसके ऊपर भी लगानी है। अब स्टफिंग लगाने के बाद हमें एक पॉइंट को दूसरे पॉइंट से मिलाना है और इसके पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे से फिंगर्स की हेल्प से प्रेस करते हुए सेट करना है। हमें लगभग ये पराठा फिंगर्स की हेल्प से ही बनाना है। लास्ट में हम सिर्फ बेलन की हेल्प से थोड़ा सा हल्का हल्का इसे बेल लेंगे, क्योंकि स्टफिंग भरने के बाद हमें इसे बेलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। ये देखिए, मैंने इसको हल्का सा प्रेस भी कर लिया है हथेलियों के बीच। अब मैं इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाऊंगी। उसके बाद बहुत ही हल्के हाथ से कुछ इस तरह से इसे बेल लूँगी। हमारा पराठा बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए, मैंने इसको बहुत ही अच्छे से बेल लिया है हल्के हाथ से और इसको अपने हाथ और उंगलियों की मदद से अच्छे से सेट भी कर लिया है। अब हम इसे पैन में डाल देंगे। अब इसको एक साइड से थोड़ा सा सिकने देंगे। ये देखिए, ये एक साइड से हल्का सा सिक चुका है, मैंने इसे पलट लिया है। अब हम इसके ऊपर Oil या घी अप्लाई करेंगे। हमें पहले की तरह ही इस पे दोनों साइड्स Oil या घी लगाना है। ये देखिए, मैंने एक साइड से इस पे Oil लगा लिया है। अब इसको मैंने टर्न कर दिया है। अब दूसरी साइड पर भी मैं इसी तरह से Oil लगा लूँगी। अब हम इसे दोनों साइड से इस तरह से अलट पलट करते हुए इसको सेकेंगे। इस पे चूल्हा की हेल्प से इसे हल्का सा प्रेस भी करते जाएं। आप देख सकते हैं हमारा कुरकुरा यमी क्रिस्पी पराठा बनकर रेडी हो गया है। ये कितना सुंदर लग रहा है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब सारे पराठे हम इसी तरह से रेडी करेंगे। ये देखिए, हमारे सारे mooli ke parathe बनकर रेडी है। ये दिखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। अब मैं आपको एक पराठे को खोलकर बताती हूँ इसकी लेयर्स। ये जो थ्री फोल्डिंग वाला पराठा होता है, इसमें बहुत ही अच्छी लेयर बनती है। ये देखिए, अब मैं आपको इसकी दूसरी साइड भी खोलकर बताती हूँ इसकी स्टफिंग। ये देखिए कितना शानदार लग रहा है ये पराठा, कितने अच्छे से इसमें स्टफिंग लगी है। अब मैं आपको गोल वाला पराठा भी एक खोलकर बताती हूँ कि ये किस तरीके से बना है। ये देखिए, लग रहा है ना यम्मी। सो प्लीज़ आप मेरी छोटी सी mooli ke parathe की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.